Hello everyone, welcome to electrical department. आज के इस वीडियो में एक न्यू जॉब वैकेंसी के बारे में बताने वाला हूं, जो कि आ रहा है NIT यानी कि national institute of technology Silchar की तरफ से वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें आपका जो पोस्ट है वो Technician की पोस्ट पर ये वैकेंसीज निकाली गई हैं। Technician के अलावा यहाँ पर जूनियर इंजीनियर, टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट पर भी वैकेंसीज हैं, जिसमें आप लोग एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। अगर इसमें क्वालिफिकेशन की बात करें तो अगर आपके पास Diploma, ITI या Degree है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। ये बिल्कुल परमानेंट जॉब है। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन के लिए वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए। साथ ही इसी प्रकार से टेक्निकल फील्ड से जॉब अपडेट पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए एवं Telegram चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिए। यहाँ पर आप देख सकते हैं NIT की तरफ से ये वैकेंसीज निकाली गई है। NIT की ऑफिशियल वेबसाइट से हमने इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड कर लिया है। इस नोटिफिकेशन को डाउनलोड करने का लिंक जो है वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं बिल्कुल लेटेस्ट वैकेंसी है, 7 जुलाई 2023 को जारी किया गया है। ये वैकेंसी जो है नॉन टीचिंग पोस्ट यानी कि टेक्निकल डिपार्टमेंट में सारी वैकेंसीज निकाली गई हैं। ठीक है, अगर यहाँ पर हम वैकेंसीज़ की बात करें तो केवल हम टेक्निकल डिपार्टमेंट जो वैकेंसी है जिसमें Diploma, ITI और Degree के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल उसकी बात करेंगे। तो यहाँ पर देख सकते हैं आप टेक्निकल असिस्टेंट की वैकेंसी, इसमें टोटल 23 वैकेंसी है। इसमें Diploma, Degree व ITI के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा जूनियर इंजीनियर की वैकेंसी जो सिविल और electrical के लिए है, इसमें टोटल 6 वैकेंसी है। इसके बाद यहाँ पर सीनियर Technician की वैकेंसी जिसमें टोटल 14 वैकेंसी है। सीनियर असिस्टेंट की वैकेंसी है, 8 वैकेंसी है। इसके बाद यहाँ पर Technician की जो वैकेंसी है इसमें Diploma और ITI के Fresher कैंडिडेट एलिजिबल है। टोटल यहाँ पर देख सकते हैं 28 वैकेंसी है। इस प्रकार से इसमें टोटल 109 वैकेंसीज निकाली गई हैं। अब बात कर लेते हैं कि कौन से पोस्ट के लिए क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रखा गया है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें सबसे पहले टेक्निकल असिस्टेंट की पोस्ट के लिए, तो अगर आपके पास फर्स्ट क्लास बीई बीटेक या फिर एमसीए अपने आपके पास Degree है तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास first class diploma in elect diploma in engineering, यहाँ पर ब्रांच नहीं बताया गया किस भी ब्रांच से, अगर आप रेलिवेंट फील्ड में यानी टेक्निकल की पोस्ट है तो electrical वाले इसमें एलिजिबल ही हैं। तो अगर आपके पास Diploma है इंजीनियरिंग में तो आप इसमें एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। जो एज है आपका, इसमें एज आपको 23 साल से अधिक एज नहीं होना चाहिए। इसके बाद यहाँ पर हम बात करें जूनियर इंजीनियर का, तो इसमें देख सकते हैं अगर आपके पास बीई बीटेक है सिविल या electrical में तो आप इसमें एलिजिबल हैं। इसके अलावा अगर आपके पास Diploma है सिविल या electrical इंजीनियरिंग में तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं जूनियर इंजीनियर की पोस्ट के लिए। इसके बाद जो नेक्स्ट वैकेंसी है सीनियर Technician की है। इस, इसमें अगर आपके पास Diploma है 3 ईयर का किसी भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड पॉलिटेक्निक इंस्टीट्यूट से तो आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपके पास इसमें बीटेक है तो मतलब कि Degree है अगर आपके पास, तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। इसके बाद फिर से यहाँ पर देखिए Technician की वैकेंसी है। Technician की वैकेंसी में diploma in engineering for of 3 year duration in relevant field, तो अगर आपके पास Diploma है इंजीनियरिंग डिपार्टमेंट में किसी भी ब्रांच से तो आप इसमें एलिजिबल होंगे, अप्लाई कर सकते हैं। देखिए यहाँ पर ब्रांच बताया नहीं गया है किस ब्रांच से है, तो आप लोग जब इसमें फॉर्म को अप्लाई करेंगे तो वहाँ पर आपको शो करेगा कि आप इस ब्रांच के हैं तो इसमें एलिजिबल होंगे कि नहीं एलिजिबल होंगे। एज की बात करें Technician की पोस्ट के लिए तो आपका एज जो है 27 साल से अधिक नहीं होना चाहिए।
अब बात कर लेते हैं इसमें कुछ इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन की। तो जो भी कैंडिडेट इसमें शॉर्टलिस्टेड होंगे उनको ईमेल के माध्यम से मतलब कि नोटिफाई कर दिया जाएगा। अप्लीकेशन प्रोसीजर की बात करें तो यहाँ पर अप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है। जनरल ओबीसी के लिए एक हज़ार रुपये और S C S T P W D के लिए पाँच सौ रुपये अप्लीकेशन फ़ीस रखा गया है। तो आप लोग इसमें ज़रूर से अप्लाई कीजिए अगर इंटरेस्टेड हैं, एलिजिबल होते हैं। बाकी अगर बात करें इसमें लास्ट डेट जो है अप्लाई करने का वो है सत्रह जुलाई। सत्रह जुलाई तक इसमें आप अप्लाई कर सकते हैं, सत्रह जुलाई लास्ट डेट है। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें अगर इसमें तो इसमें आपका एक रिटन एग्जाम होता है। इसके बाद सभी पोस्ट के लिए इंटरव्यू नहीं होता है, कुछ कुछ पोस्ट के लिए इंटरव्यू होता है। इसके बाद डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है। इसके बाद इसमें एक मेडिकल एग्जामिनेशन होता है। तो ये था इसका सिलेक्शन प्रोसेस। तो अप्लाई करने का डायरेक्ट लिंक जो है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हैं। साथ ही इस प्रकार से टेक्निकल फील्ड से रिलेटेड जॉब अपडेट पाने के लिए Telegram चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, उसका पीडीएफ जो है वहीं पर हम सेंड कर देंगे। तो अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नए जॉब अपडेट के साथ।